Hello everyone, so हमारे पास काफी जादा request आती है कि हमें सबसे जादा natural looking hair patch चाहिए हमें ऐसा patch चाहिए जिसके अंदर बिल्कुल natural front hair line हो आगे से बिल्कुल भी पता ना चले कि हमने कोई चीज लगाई भी है ऐसा लगे कि एक एक बाल हमारी skin के अंदर से आ रहा है इस वीडियो को end तक द तरीके के hair patch होते हैं monofilament, lace and skin base अगर आप वो वीडियो देखना चाहते हैं तो description के अंदर आपको link मिल जाएगी उस वीडियो के अंदर मैंने हर तरीके के patch के बारे में information provide कराई है आज हम सर के जो patch लगा रहे है वो हमारा lace category का hair patch है जिसके अंदर कोई base नहीं होता आगे की तरफ से net होता है और जब वो net आपकी scalp के उपर लगता है तो वो बहुत अची finishing देता है front से लेस पैच के अंदर हमारे पास 2-3 categories आती है एक पैच होता है जिसके सिर्फ front से lace होता है एक पैच होता है जिसमें पूरे patch के अंदर ही सिर्फ लेस होता है उसमें कोई base नहीं होता आज हम सर के जो patch लगा रहे हैं वो हम full lace category का hair patch लगा रहे हैं जो हमारा सबसे premium category में आता है इस patch के अंदर कोई base नहीं होता या आपके head के accordingly जितना area आपका खाली होता है उतने area के accordingly hair patch को हम paste करते हैं इसके अंदर tape या glue method ही लग सकता है इस वादे patch के अंदर हम clip method के अंदर न है सही लगेगा कि आपकी skin के अंदर से बाल आ रहे हैं इस तरीके के जो patch होते हैं generally इनकी life कम होती है क्योंकि इनके अंदर कोई base नहीं है और सिर्फ यह net के बने होते हैं प्लस इस तरीके के patches में density बहुत low होती है density आप अपने accordingly customize भी करा सकते हैं अगर आप इस तरीके के patch मे बहुत ही low density चाहते हैं तो वह भी मिल जाएगा थोड़ा high या medium density चाहते हैं तो वह भी possible होता है इस तरीके के patches की जो life होती है वह approximately five to six months होता है and rest आपकी care के उपर depend करता है हमें approximately life बता के चलते हैं बाकि client किस तरीके से care करता है उसके accordingly होता है जैसे आप देख सकते हैं सर के ह अब ने सिर्फ और सिर्फ टेप का यूज कर रहा है ट्रांस्पेरेंट टेप लगता है इस पैच के अंदर जिससे जब आपके scalp के उपर लगे तो ऐसे लगे कि आपके scalp के अंदर से ही hair patch आ रहा है एक और चीज महीं आपे clarify करना चाहूंगा इस तरीके के पैच के अंदर ज जब glue melt करना start करता है तो इसके अंदर service duration थोड़ा सा कम हो जाता है इसके अंदर थोड़ा जल्दी आपको service कराना पड़ता है बाकी इस पैच में आप self maintain option में जाना चाहते हैं तो आप सिर्फ टेप का यूज कर सकते हैं हम आपको proper तरीके से train कर देंगे और अगर आप इसमे service based option में जाना चाहते है तो हमारे पास glue option होता है तो उसके अंदर आप 15 से 20 दिन इसकी service duration मान के चलिए नॉर्मल पैच के अंदर 20 से 30 देज का एक एक अप्रॉक्स होल रहता है बट लेस पैचिस के अंदर 15 तु 20 देज का एक होल रहता है बाकी Q6 से रिलेटिड में एक full detailed वीडियो भी बनाई विये उसका लिंक भी आपको description के अंदर मिल जाएगा इस तरीके के पैच में हमेशा बड़े बाल आते हैं और हम आपके accordingly कट करते हैं प्लस यह हेर पैच जो होते हैं वो freestyle होते हैं तो आप इसमें अपनी मनमर्जी का style बना सकते हैं I hope आपके काफी सारे doubts clear हुए हो अगर आपके मनमें अभी भी कोई doubt है तो उसको comment कर दीजे अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को like कर दीजे और चैनल को subscribe